पूर्ग भायासुर मैं तुझसे कितनी बार कह चुकी हूँ कि दैते शत्रु महाँ गणेश की अराधना ना कर अरे मंदपुथी यदि तुझे अराधना ही करनी है तो परख्पिता प्रह्माजी के अराधना कर वो मेरे पिता महा है वो एक मत्र ऐसे महन देवता है जो यूगों से दैत्यों और असुनों को बर्दान देते आए हैं मैं तुझे भी उनसे मल चाहा बर्दान दिलवाऊंगी देत्यशत्र महागणेश की आराधना का त्याग कर मैं कहते हूं त्याग कर अब मैं तुझे दंडित किये बिना नहीं रहूंगी तुझे माता दित्री के आज्या क्यों पेक्षा नहीं कर सकता यह घुझे माग़ेशाय तुझे एल गाहाला कर दो कियो पूझे एली वुझे उनसे वाला की इ görün בש कि तुझे रहा हुआ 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 हु क्यों अपने दुर्दर्शा कराना चाहती हो दीदी इतना अधित लांचित और कलंके थोने के बाद भी तुम्हारी आंके क्यों नहीं खुलती दीदी माता मैंने आपको पहले से ही सावदन किया था कि दुष्ट अपनी दुष्टता कभी भी नहीं चोड़ता यह द्यात्य माता नहीं भयानक द्यात्य नहीं है यह वहट रेनी है जो भूख लगने पर अपने ही पेट से जन्में बच्चों को चबा चबा कर खा जाती है कर लोगी तुम पर विश्वाफ करके तुम्हें यहां बेचकर जो भूल की थी अब मुझे उस भूल को सुधार नहीं होगा तेरे जैसी राक्षस्ति प्रिथ्वी लोग पर रहने के योग्य ही नहीं है फुझे योग्यता किशिक्षा ना दे गज्मुक चला जयाया से अन्यथा मेरा for कि तुझे दंडित करने में संकोच नहीं करेगा भी किस किफ को दंडित करोगी तुम तुम्हें इस बार में दंडित करने में उच्छी समय पर आप यह तो क्या कर रहा है गजमुग छोड़ दे मुझे छोड़ दे इसी परिणान के लिए तुमने इतनी अधिक दुष्टता की थी ना आप तो तुम्हारी चीक भुकार का कोई प्राभाव नहीं पड़ेगा अब तो तुम्हें पुन्हा तारग decreasing में बंदी बंका रहना लेहीं पड़ेगा नहीं गजमुक नहीं मुझे उस कारवास में न फैको मैं वहाहन नहीं जाओंगी गजमुक नहीं जाओंगी वहां जाना ही नहीं था तो इतनी दुष्टता क्यों कि अब तो तुम्हें वहां जाना ही पड़ेगा देते माता कमलाट के रजत्पूर में रहकर अब अपने पापों का प्राइश्यत करने के लिए शिव आराथना करना ना भूनना देते माता तका आर्णों कि शकशा जाएश्याश्यश्या थ। लुष्टता कैनिता है astronomers भी मuntedश्याश्यं। और रम चुम्हे भी में ना Nichही व मतो भी कर तेते हम अजय हम ऑना सुछ सक्क्तार्णों कि देता है प्सक्ता है जिए् प्राणना ऑ्सक्ता में तूम्हें… आप नहीं हुँए जोड़ूंगी तुझे गिन कर प्रतिश्व अंतलूंगी मैं कि अपने ही पेट से जन्में बच्चों को चबा चबा कर खा जाती है यदि तुम लोगों ने भी मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम सबको भी चबा चबा कर खा जाँगी यह आपको क्या हो गया देद्ट माता जो कुछ भी हुआ है उससे देद्ट दे जाती का कल्यान ही होगा अब मेरा प्रतिशो जाग गया है कमलाक्ष तुम्हें इसी समय शिव अराधना का त्याग करके स्वर्ग प्रिथ्वी और पाताल पर अधिकार करना होगा नहीं जब तक भाईया तारकाक्ष लोट कर नहीं आते तब तक हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे तुम्हें ऐसा करना ही होगा तुम्हारे स्वार्थ की वेदी पर मैं पहले ही अपना पती खोड़ चुकी हो देते माता अब मैं अपने पुत्रों का बलिदान नहीं दूंगी पुत्र कमलाक्ष इस ब्रस्ट बुद्धी देते माता ने तुम्हारी माता को आहाद किया है इसे इसकी भूल का दंड अवाश्य मिलना चाहिए यह वर्दानी कमलाक्ष का रजित पूर है देते माता तुम्हारी पिता मैं प्रम देव के वर्दान से यहां आने वाले की सभी शक्ते नस्ट हो जाती है पूरिठ प्रहार करो यह है डिश्च्ट पूर्दानी कमलाक्ष कुछ तुम इस दुष्टा दुष्ट कर्मी स्वार्थी देते माता दिति की हत्या करके अपनी भक्ति को संक्त में लह रहे हो माता भले ही मेरी भक्ति संक्त में पड़ जाए परंतु आपको आहाद करने वा मैं तुम्हें यह पाप नहीं करने दूंगे पुत्रवधु शाम्भु की इस दुस्ठा का मर जाना ही उचित है जब तक एजीवित रहेगी क्रोथ में उफंती भी हर एक की जीवन की शांति को भंग करेगी तमलाक्ष को आज्या दो पुत्रवधु इसे दंडित करें विलम मुझे आहत करने के कारण तुम इस दुस्ठा को दंडित करना चाहते हूं हाँ माता मैं तुम्हें एक ऐसा उपाई बताऊंगी जिससे इस दुस्ठा को दंड भी मिल जाएगा और तुम्हारे सर पर कोई पाप भी नहीं चड़ेगा और तुम्हारी पूचा पर संकट भी नहीं आए ऐसा कौन से उपाई है माता श्री गणेश ने इस दुस्ठा को यहां फेग दिया तुम इसे उचालकर अंतरिक्ष में फेग दो ताकि जीवन धर ये अंतरिक्षी शूनी में भटती रहेगी नहीं नहीं मेरे साथ ऐसा अन्याय ना करो द्यत्य गुरु शुक्रा अब तो तुम्हें दंड़ित होना ही पड़ेगा देख क्या रहे हो पुत्तक्म लीक जुचालकर की फेंग दो तो तुम्हारे स्वर्गे पिता तारकासुर और तुम्हारे आरात्यशियव शंकर तुम्हें कभी ख्षमा नहीं करेंगे छोड़ दो मुझे छोड़ तो छोड़ दो कमलाक्ष यदी आप चांत रहकर निरंतर श्रीव आरातना का वचन दें तो मैं आपको श्मा कर सकता हूँ हमें वचन देती हूं मैं वचन देती हूं कमलाक्ष है तो रहे हैं आप हमारा प्रणाम स्विकार करें अगर पुझी श्री गनेश दिती की दुष्टता से हमारी रक्षा करने के लिए आप कैलाश से यहां तक आ गए आप धन्य है कजानन आपकी भक्ति करने वाला कभी भी संकट से नहीं गिर सकता माता अधिती पिता के समान आधर्मी महशी कश्यप आप इस प्रकार प्रडाम करके मुझे लजिद ना करें मैं तो आपके पुत्र के समान हूँ आपकी क्रिपा और आशिर्वात की काम न करता हूँ कि भी विश्व को वर्दान देने वालेगे की कौन किसका पिता और कौन किसका पुत्र है कि jeste ये आप projects ने ही दिया है आप ही क्रिपा से हम यह रहते वी जैनते हैं कि कि आप कौन है परम देव श्री महागणेश दत्व में आपका स्थान क्या है गौरि पुत्र श्री गणेश वीशिवर मैं परम देव श्रि महागडेश का अवतार, गौरी पुत्र, श्री गणेश हूं। हाँ, इतना अवर्शय है, कि इस समय में उनका ही प्रतिनिधी बनकर यहाँ प्रकटू आहूं। श्री महागणेश के प्रतिमिधी बनका हम कुछ समझे नहीं गौरिपुतर श्री गाएश विश्रीवर इस समय मैं यहां परमदेश्री महागणेश की इच्छा से भयासुर को उसके आरादना का प्रतिपल देने आया हूँ जो व्यक्ति आरादना सहित तपस्या करता है उसे उसका फल तो मिलना ही चाहिए ना आप आप इस असुर को वर्दान देंगे श्री गणेश क्यूं मुझे इन्हें वर्दान नहीं देना चाहिए माता आदिती आप ही तो परमदेश्री महागणेश की आरादिता हैं क्या आप परमदेश्री करती क्रिपा की कामना नहीं करती मंगल मुर्टी मेरी कामना में लोख zaten संसार की कंड्यान की भाव्णा होती जबकि इस दोंष्टकी क्या होती ये आपसे हुपई न ही माता मूझसे इसकी बात हुपई नहीं है फिर भी मुझे परम देवश्री महागडेश की इच्छा का समान करते हुए इसे वर्दान देना ही होगा ये सब चानते हुए भी आप इस असूर को वर्दान क्यों देना चाहते हैं स्री गनेश क्योंकि आरात्म और तपस्या करने वाले को वर्दान देना एक परंपरा है विधी का विधान है यदि तपस्वी को वर्दान न मिले तो संसार से आरात्म और तपस्या की परंपरा ही समाप्त हो जाएगी आपकी वर्दानी शक्ति पाकर यदि इस हसुर ने संसार कोई समप्त कर दिया तो पाता हां व्यक्ति अपना सौधाग्य नेकर ही जन्म लेता है किसे कितना देना है और किसे क्या करना है यह तो परम देव श्री महागणेशी निश्रित करते हैं बयासुर जब तक एक आराधक और भक्त का कर्टव निभाता रहेगा तब तक मेरा वर्दान उसकी रक्षा करेगा जिस दिन वो अपनी दुष्टिता पर उत्रेगा उस दिन मेरा ही वर्दान काल बनकर बयासुर का अंत कर देगा देव परमद्यो श्री महागणेश और गौरी पुतर श्री गणेश का विश्वास रखें वे अपने भक्तों पर कभी संकत नहीं आने देगे माता यहां आने के मेरे दो देश हैं पहला दिती को यहां से दूर करने का वह कारे संपन्न हुआ अब यदि आप आग्या दे तो मैं भयासुर की कामना पूर्ण कर दूँ देवियदी एक तपस्वी की तपस्या और उसके वर्दान के मार्ग में बाधा बनना अनुचित मुझे ख्यमा कर दें श्री गणेश पुत्र मुह में पड़कर मैं आपसे अनुचित वाद विवाद कर रही थी मुझे अपने भूल का ज्यान है आप जो उचित समझें वही करें जो आग्या माता परम देव श्री महागरेश के भक्त भयासुर अपनी आखे खोलो हम तुम्हें वर्दान देने के लिए ही आपरकट हुए हैं कि आप कि अपने अंकुर से बाहत कर बिदें भेगेगा रही रही है मैंने किसी को नहीं सताया मैंने किसी को अफ्ष्रप कहा है कि मैं तो में तो यहां पर देत्ट कुरू शुका चारा क्या आग्चा माल कर स्वीश खरद कर रहा था आप मुझे यहां दंडित करने क्यों जले हला है कि उसका ऑफ नहीं तुमहारा नाम भयास रहे बाका है नमट्फ में लुई माया हुआ है मैं तुम्हें डंडित करने नहीं आया हूँ आप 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 दोने मेंने मतबते समान है इसे कहिए इसे कहिए कि मुझे अपने कुछ से दंडित ना करें सिन मुझे लिए इस प्रकार गिल गिल आते और भैबीथ होते नहीं देखा पारम देश्री महा गणेश की आरादना करके तुमने एक तपसवी का करतावें की है अब तुम्हें पहदित होने की आवश्रक्ता नहीं है है आप तो ने मुझे पंगड क्यों रख रहा है मुझे जोड़ देगा तुम्हारा नाम भयासुर के स्थान पर भयासुर रख दे तो क्या तुम भय से कापना छोड़ दोगे अब अपनी मुखता का क्या करो भयासुर हम तुम्हें दंडित करने के लिए नहीं आये हैं तुम्हें वर्दान देने के लिए आये हैं कहो क्या चाहते हो तुम मैं जो मंगूंगा क्या आप वो देंगे अवश्य मंगो क्या मांगना है मैं केवल इतना चाहता हूं कि मेरे जी क्या इतना ही मांगने के लिए तु पलम देर श्री महागणेश की आराधना कर रहे थे मैं स्वयम नहीं जानता कि मैं आराधना क्यों कर रहा था अब आप भी बताईए कि कि मैं क्या मांगू अब आएनमार्ग पर तुम्हें तुम्हारी तपस्या के लिए स्वर्ग और प्रित्वी का सामराज्य मिलना चाहिए अपने पूर्वज असरों के समान सोख वैबव और अतुल ये शक्ति के काधन मिलने चाहिए परंतु परंतु केते केते आप रुक्यों गये श्री महागणेश मैं श्री महागणेश नहीं केवल गणेश हूं इस समय तो मैं परम देव श्री महागणेश का प्रतिनिधी बर्कन तुम्हें वर्दान देने आया हूं तुम जानना चाते हो कि मैं परंदो कहते केते रुक्यू गया अविस्यम भयासुर, असुर जाती थी एक परंपरा है जन्मा लेने वाला हर असुर शुक्रा चारे का मार्गदर्शन पाकर अपनी तबस्या से वर्दान रान करता है उसके बाद वहां अपनी वर्दानी शक्तियों से उन्मत होकत, निर्दोष रिशी मुन्य और प्रिद्वी वास्यों पर अत्याचार करता है और संसार की शुप शक्तियों के द्वारा व्रिद्यू को प्राथ हो जाता है क्या तुम भी ऐसा ही करोगे? नहीं, नहीं, मैं समाप नहीं होना चाहता, मैं लाखो वश जीना चाहता हूँ, वर्दान का सुक फोगना चाहता हूँ भायासुर, तुम्हें एतना वर्दान तभी प्राप्ध होगा, जब तुम जीवन बर परम देव श्री महागनेश की आराधना का वच्चन दोगे मैं, मैं अजीवन श्री महागनेश की आराधना का वच्चन देता हूँ, एक पल के लिए भी मैं श्री महागनेश की आराधना का त्याज नहीं करूँगा यदि तुम अपने वचन का पालन करोगे, तो हम तुम्हें वर्दान देते हैं, तुम अतोल्य शक्ती के स्वामी बनो, ज्वर्ग और प्रिथ्वी के सम्राट बनो, परंतु ध्यान रखना, परंदेव श्री महागणेश की आराधना करने वाला, कभी भी किसी पर अत्याचार नहीं करता, सभी को बंदू भाव से देखता है, सबको भक्ती और पुझा के लिए प्रेवित करता है, तुम्हारा कल्यान हो, प्रणा महशी कश्य, प्रणा माता अधिती, ओम श्री महागणेश आय नमा, प्रणाम पिताश्री, प्रणाम माताश्री, आप दोनों मेरे माता पिता समान है, मैं आप दोनों की सेवा के लिए प्रस्तु थी, कहिए, कहिए क्या अज्या है, यदि तुम माता पिता की समान हमारा आधर करते हो, तो हमारे पुत्र स्वर्गादी पदी देवरास एंद्र को स्वर्ग से वंचिर ना करना मंगल मूर्ति गवर्य पुत्र श्री गणेश की परामर्श करने जीवन भर पालंग करना और कभी किसी निर्दोष प्राणी पर अत्याचार ना करना ओ नमस्षिवाय वर्दानी वीर भयासर जुर्देव थुर्देव मैंने आपकी आशिवा से परदान कर लिया हूँ वरदानी भयासर हमारी तब शक्ति के कारण हमें यह ज्ञान है कि तुमने वर्दान पराप्त कर लिया है हमारे परामर्श से ही तुम्हें वर्दान प्राप्त हुआ है इसलिए हमारी आग्या का पालण करना तुम्हारा करतब यह है जी गुर्देव गुरु की आग्या का पालण करना हर शिश्ची का करतब भी होता है कहीं गुर्देव मुझे क्या करना होगा वर्दानी वीर भयासुर स्वर्ग पर अधिकार करके अपने वर्दान को सार्थक करो असुर और देत्यों के शत्रू दुश्ट इंद्र को स्वर्ग से पराजित करो और संसार में महान असुर्ष सामराज्य स्थापित करो जो आग्या कुर्देव जो आग्या ओम श्री महावने शाय नवाव देव अधिति कि शिवर कश्यप आप दोनों ने व्यर्थी वर्दानी भयासुर को प्रमित करने का प्रयास किया ऐसा आज तक नहीं हुआ कि किसी असुर में वर्दान प्राप्त कर लिया हो और उसके पश् भगवान शिव से अनेकों वर्दान प्राप्त किये हैं आप शिव करपा से मृत्य संजीवनी विद्या के ज्याता भी है फिर आप सदा भक्ती में क्यों लीन रहते हैं कि इसका कारण यह है रिशिवर कि मैं जन्म से भ्राम्बन हूं सब कि रिशियों में से एक प्रिग रि देत्य जाती को हानी पाउचानी की जेष्टा की है तब तब मैंने उन शक्तियों का विरोध किया है देत्य गुरू विरोध करने के लिए आप स्वतंत्र हैं परन्तु भया सुर्ग ऐसा पारामर्श ना दीजेगा कि मंगलमूर्ती श्री गणिश का वर्दान ही उसका काल बन जाल कौन किसका काल बने का देवी अधिती इस बात का निर्णय केवल समय करेगा ओम नमस्षिवार कि अधिए परम्द्यों श्री महागरेश हमारे पुत्र इंद्र की रक्षा करें कि अाल को और मन्से बात कि यस बात कि अगरेश पि symmetrical. कि सुप्समवाल झाल कि अग्कर परम्द्ट सक्क्रिक वारे Catholic ंग्गत्स कि वड़े अग्ने का ऱ जैंग्स कि सब्सक्र दित्त खारे खित्वार्ण define psych Additional S auto